नमस्कार सभी को। छात्रों, स्वागत है आपका इस क्लास में। और पिछली वीडियो में हम चर्चा कर रहे थे समुदाय की और हमने समझने का प्रयास किया कि समुदाय क्या है, उसका शाब्दिक अर्थ क्या है, समुदाय के निर्माण करने के लिए आवश्यक तत्व या उसके आवश्यक आधार कौन से हैं और समुदाय की विशेषताएँ क्या हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सीमावर्ती समुदाय किसे हो, किसे कहते हैं, सीमावर्ती समुदाय क्या होते हैं और कौन-कौन से सीमावर्ती समुदाय के अंतर्गत आते हैं। तो सीमावर्ती समुदाय की जब हम बात करते हैं तो ये ऐसे समूह अथवा संगठन होते हैं जिनके संबंध में भ्रम की स्थिति होती है कि वे समुदाय है अथवा नहीं है। यानी ये जो सीमावर्ती समुदाय होते हैं इनमें कुछ विशेषताएँ तो समुदाय की पाई जाती हैं, लेकिन कुछ विशेषताएँ समुदाय की इनके ऊपर लागू नहीं होती हैं और इनके संबंध में ये भ्रम की स्थिति होती है। ऐसे समूह या संस्था के अंतर्गत ये सब भ्रम पाया जाता है कि वो समुदाय हैं अथवा समुदाय नहीं है। तो मैकाइवर और पेज ने सीमावर्ती समुदायों का उल्लेख किया है और इन्होंने सीमावर्ती समुदाय ऐसे समुदायों को कहा है जिनमें कुछ विशेषताएँ तो समुदाय की होती हैं, साथ ही साथ ही उनमें संस्था, समूह या समिति की भी विशेषताएँ, उनमें कुछ विशेषताएँ तो समुदाय की, जैसे कि सामान्य जीवन, व्यक्तियों का समूह, सभी लोगों के सदस्य होने की स्वतंत्रता की, उस समुदाय विशेष के अंतर्गत सभी लोगों के सदस्य होने की स्वतंत्रता का गुण उसमें नहीं पाया जाता है। अतः कह सकते हैं हम कि कुछ विशेषताएँ जैसे व्यक्तियों का समूह है, सामुदायिक भावना है, है ना, ये तो पाई जाती है, लेकिन किसी में जैसे निश्चित भौगोलिक क्षेत्र जो कि समुदाय का निर्माण का आवश्यक आधार है, किसी में ये नहीं पाया जाता, ये इस विशेषता का अभाव होता है, तो कुछ में किन्हीं अन्य विशेषताओं का अभाव होता है। तो इनको देख करके भ्रम की स्थिति होती है कि ये समुदाय हैं अथवा समुदाय नहीं है। तो इन्हीं समूह और संस्था को सीमावर्ती समुदाय कहा जाता है। यानी वे समूह या संगठन जिनमें कुछ विशेषताएँ तो समुदाय की पाई जाती हैं और कुछ विशेषताएँ किसी समूह, संस्थे, संस्था या समिति की पाई जाती हैं, उन्हें सीमावर्ती समुदाय कहा जाता है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ सीमावर्ती समुदायों की। तो हम उनको लेंगे और उनमें देखने का प्रयास करेंगे कि कौन सी विशेषताएँ तो उनमें समुदाय की पाई जाती हैं और कौन से नहीं है। जैसे अब हम बात करेंगे कि सीमावर्ती समुदाय के अंतर्गत कि जाति, जेल, पड़ोस, है ना? तो ये जो है क्या समुदाय हैं या सीमावर्ती समुदाय हैं? इनको हम जब समुदाय की विशेषताओं के आधार पर जब हम इनको देखेंगे, जे जाति को, जेल या फिर पड़ोस को, तो हम बिल्कुल अच्छे से समझ जाएँगे कि ये समुदाय की श्रेणी में ना रख करके इनको सीमावर्ती समुदाय के अंतर्गत रखेंगे हम लोग। तो हम पहले सबसे पहले लेते हैं इसमें कि निर्माण के लिए तीन चीजें बेहद ज़रूरी है, उसका आवश्यक आधार है या उसके तत्व है। उसमें हमने बात की थी सबसे पहले व्यक्तियों का समूह, निश्चित भौगोलिक क्षेत्र और तीसरी हमने बात की थी सामुदायिक या हम की भावना की। तो केवल इन्हें जो ये आवश्यक आधार है ना, इनके आधार पर ही हम जाति को समझने का प्रयास करते हैं कि क्या जाति एक समुदाय है या जाति सीमावर्ती समुदाय है। तो इसमें देखिए कि जाति जैसे हम बात करेंगे तो जाति मतलब है ना, व्यक्तियों का एक समूह है और जाति के अंतर्गत अपने सदस्यों के प्रति है ना, हम की भावना कुछ मात्रा में या सामुदायिक भावना भी पाई जाती है। लेकिन यहाँ पर देखिए आप कि जो समुदाय का आवश्यक तत्व था एक, है ना, उसका आवश्यक आधार था निश्चित भौगोलिक क्षेत्र, तो उसको स्पष्ट ही हमें समझ में आ रहा है कि किसी भी जाति विशेष का कोई निश्चित भौगोलिक क्षेत्र नहीं होता है। एक जाति विशेष के लोग समाज के अंतर्गत है ना, किसी भी कस्बे में, नगर में, महानगर में कहीं भी रह सकते हैं वो। तो जो जाति है उसमें निश्चित भौगोलिक क्षेत्र का है ना अभाव है। ये जो विशेषता है समुदाय की वो जाति के अंतर्गत हमें देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा हम देखते हैं कि देखिए प्रत्येक जाति का अपना एक विशिष्ट नाम भी होता है, है ना? और जब हम जाति के के ऊपर जब हम जो समुदाय थे, है ना, उनकी विशेषताओं को जब हम देख करके जाति को समझने का प्रयास करते हैं कि जाति सीमावर्ती समुदाय है अथवा समुदाय है, तो देखिए जब समुदाय के अंदर भी हम की भावना पाई जाती है और है ना, समुदाय का अपना विशिष्ट नाम होता है, तो जाति का भी अपना एक विशिष्ट नाम होता है। और जाति किसी विशिष्ट या फिर हित या उद्देश्य को लेकर के नहीं बनाई जाती, है ना, नहीं है। उसके अपने कुछ सामान्य नियम भी होते हैं। तो ये सारी विशेषताएँ समुदाय की थी, विशिष्ट नाम है ना, सामान्य उद्देश्य, सामान्य नियम है ना, और नियम कानून। और ये जो नियम थे इन्हीं के आधार पर हमने बात की थी कि समुदाय जो है वो अपने सदस्यों जो वहाँ पे व्यक्ति निवास कर रहे हैं उनके व्यवहारों को नियंत्रित, निर्देशित और क्रियान्वित करती है। तो ये जो जाति है इसके भी अपने कुछ नियम होते हैं, है ना, और इन नियमों के माध्यम से ही ये अपने सदस्य जो होते हैं इसके सदस्य उनके व्यवहारों को नियंत्रित और निर्देशित करती हैं। तो ये कुछ विशेषताएँ थी जो कि समुदाय में और जाति में एक समान हमें देखने को मिल रही है। लेकिन फिर यहाँ पर यही है कि जो समुदाय का जो आवश्यक आधार था, जिसकी हमने चर्चा की थी कि अगर इन तीनों में से कोई एक भी आधार नहीं है, मिसिंग है अगर कोई भी एक भी आधार, तो वो समुदाय की श्रेणी के अंतर्गत नहीं आएगा। तो इसमें देखिए कि निश्चित भौगोलिक क्षेत्र जिसकी चर्चा हम अभी कभी करके चुके हैं कि निश्चित भौगोलिक क्षेत्र का जाति में पूर्णतः अभाव पाया जाता है। और समुदाय के लिए हमने बात की थी कि निश्चित भौगोलिक क्षेत्र का होना ज़रूरी है, आवश्यक है, लेकिन जाति का क्षेत्र विशेष के साथ में कोई संबंध नहीं होता है। और एक ही जाति के लोग जो है वो विभिन्न भागों में, विभिन्न क्षेत्रों में फैले होते हैं। और हम अगर आगे और बात करें तो जाति के अंतर्गत है ना कई उपजातियाँ होती हैं, है ना, कई गोत्र जाति जो है ना कई उपजातियों में, कई गोत्र में भी बट जाती है। तो ये कारण थे जिसकी वजह से जाति को समुदाय ना मान करके हम जाति को सीमावर्ती समुदाय मानेंगे। इसमें कुछ विशेषताएँ तो है ना समुदाय की पाई जाती हैं, वो सीमावर्ती समुदाय के अंतर्गत आएगा। अब हम अगली बात करते हैं जेल, है ना। तो जो जेल या बंदीगृह है, क्या वो एक समुदाय है? तो अब हम बात करते हैं कि जेल जो है वो व्यक्तियों का समूह तो है और इसका एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र भी होता है, यानी जेल किसी एक निश्चित भौगोलिक भूभाग होता है, किसी निश्चित भौगोलिक भूक्षेत्र में बनी हुई होती है। और लेकिन जेल के जो सदस्य हैं उनमें सामुदायिक जो भावना होती है, सामान्य कुछ कुछ मात्रा तक तो वो पाई जाती है कि वो भी साथ-साथ रहते हैं, व्यक्तियों का समूह है तो कुछ मात्रा में तो वो अपने आप को एक मानते हैं, लेकिन जो जो लगाव होता है क्षेत्र विशेष के प्रति, जैसे समुदाय की जब हमने बात की थी तो हमने बात की थी कि समुदाय विशेष का एक विशिष्ट नाम होता है, उसका एक इतिहास होता है जो उसको व्यक्तित्व प्रदान करता है, और एक जो लोग वहाँ निवास करते हैं वो अपने जो समुदाय में वो रहते हैं उससे एक विशिष्ट लगाव रखते हैं, उसमें अपनेपन की भावना रखते हैं कि जैसे किसी भी नगर में रहने वाले लोग हैं तो वो कहेंगे हम इस नगर में रहने वाले लोग, जैसे हम भारत की बात करते हैं कि हम भारतवासी, हम भारत में रहने वाले लोग, है ना, हम भारत के नागरिक हैं, तो एक विशिष्ट लगाव होता है अपने क्षेत्र विशेष से। लेकिन जेल के अंदर जो जिन्होंने सामाजिक नियमों का उल्लंघन किया हुआ है, है ना, और उन सबको रखा जाता है वहाँ पर, जो भी जिनको अपराधी या दोषी करार दिया जाता है समाज के विरुद्ध कार्य करने के कारण, तो उनको वहाँ रखा जाता है। तो उन लोगों का उस क्षेत्र विशेष, उस जेल के प्रति कोई विशेष लगाव नहीं होता है, है ना? क्योंकि वहाँ पर तो उनको अ, सजा देने के लिए, वे अपराध है, अपराधी घोषित हो चुके हैं वो, तो उनको सजा मिलेगी, तो सजा प्राप्त करने के लिए वहाँ इकट्ठ वहाँ रहते हैं वो, उनको रहना पड़ता है ज़बरदस्ती। तो उनको उस क्षेत्र विशेष के प्रति, उस जेल के प्रति कोई लगाव आती है, है ना? उसको उसमें कुछ विशेषताएँ तो फिर वो है ना, फिर हम वही बात करेंगे कि उसमें कुछ विशेषताएँ तो समुदाय की है, जैसे निश्चित भौगोलिक क्षेत्र है, जेल का अपना एक विशिष्ट नाम भी होता है, जेल में व्यक्तियों के समूह ही निवास करते हैं। लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे कि जो सामुदायिक भावना है उसका अभाव होता है और जो रोगी जो भी वहाँ जेल में जो कैदी होते हैं, है ना, जो कैदी वहाँ निवास करते हैं, वो उनको भी उनके अपराध की प्रकृति के आधार पर अलग-अलग जगह रखा जाता है। तो एक साथ नहीं रखा जाता है, क्योंकि जिन्होंने घोर अपराध किए हैं, गंभीर अपराध किए हैं, उनकी जो सजा होगी वो भी उसी प्रकार की होगी, गंभीर प्रकार की होगी, है ना, कड़ी सजा होगी, तो उनको अन्य कैदी जो होते हैं, जो सामान्य कैदी होते हैं, उनसे अलग भी रखा जाता है। और कैदियों को अलग-अलग प्रकार की उनकी अ, जो अपराध उन्होंने किए हैं उनके आधार पर उनको अलग-अलग प्रकार की जगह पर रखा जाता है। तो सामान्य जीवन का प्रश्न ही नहीं होता है। फिर वहाँ पर रह करके व्यक्ति जो है वो अपनी समस्त प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति भी नहीं करता। जो कि समुदाय की जब हम बात कर रहे थे तो हमने कहा था कि समुदाय विशेष में, है ना, समुदाय में, समुदाय विशेष में व्यक्ति अपनी लगभग सभी प्रकार की आवश्यकताओं की संतुष्टि करता है। अब सभी अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति उस समुदाय विशेष में रह करके ही करता है, लेकिन जेल में ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि जेल में तो है ना कैदी व्यक्ति जो उन्होंने अपराध किया है, नियमों का उल्लंघन किया है, उनको रखा जाता है। वो अपने परिवार के साथ भी वहाँ पर नहीं रह सकते हैं, है ना। और तो कह सकते हैं कि अपना जो उसके सामान्य उद्देश्य है ना, उनकी पूर्ति वो वहाँ रह करके नहीं कर नहीं कर पाता है। समय अनुसार और आवश्यकता अनुसार उसका विकास होता है, है ना, यानी उसको जानबूझ करके नहीं बसाया जा सकता। लेकिन जेल जो है उसका तो स्वतः विकास नहीं होता, उसको तो जानबूझ करके बनाया जाता है, है ना? अगर अपराधियों को सज़ा देने के लिए या फिर उनमें को सुधारने के लिए जेल को जो है वो बनाया जाता है। तो अ, हम कह सकते हैं कि जेल के अंदर कुछ विशेषताएँ तो समुदाय की हैं, लेकिन कुछ विशेषताएँ जो हैं वो किसी समूह या संस्था की हैं, इसलिए जेल को सीमावर्ती समुदाय के अंतर्गत रखा गया है। और हम इसी में बात करते हैं कि कुछ आधारों पर, है ना? जैसे कि जेल व्यक्तियों का समूह है, इसका एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र होता है और कुछ मात्रा में जो जेल में जो निवास करने वाले लोग होते हैं उनमें आपस में सामुदायिक भावना भी पाई जाती है, केवल कुछ कुछ स्तर पर, है ना? तो इन आधारों पर मेकाइवर और पेज जो है उन्होंने जेल को समुदाय माना है, है ना? और उन्होंने जो जेल को जो समुदाय माना इसके पीछे वो कारण भी बताते हैं कि इनका जो मेकाइवर और पेज ने जेल को इस कारण भी समुदाय माना, उन्होंने कारण भी बताया कि इसका अपना एक कार्य क्षेत्र है और यद्यपि अन्य समुदाय की तुलना में यह सीमित है। और ये भी बताया मेकाइवर और पेज ने कि कार्य क्षेत्र का सीमित होना समुदाय विशेष की प्रकृति पर निर्भर करता है, इसलिए उन्होंने कहा कि जेल जो है ना वो अ, समुदाय है। लेकिन अधिकांश जो विद्वान हैं, जो समाज वैज्ञानिक हैं, उन्होंने मेकाइवर और पेज को, पेज के जो ये मत था कि जेल समुदाय है, इसको उन्होंने अ, मतलब पूर्णतः अस्वीकार कर दिया, पूर्णतः वो लोग बात करेंगे कि क्या पड़ोस जो है वो समुदाय है या सीमावर्ती समुदाय है, और चर्चा करेंगे समुदाय और समाज में क्या अंतर है। धन्यवाद।